Hello everyone, welcome back to the channel. आप लोग का स्वागत है। लास्ट लेक्चर में हमने Trade Receivable Turnover Ratio देखा था, आज देखेंगे Trade Payable. उससे पहले कुछ डाउट्स है, पहले वो डाउट्स देख लेते हैं। एक क्वेश्चन है 103 नंबर, इन्फॉर्मेशन देखो इसमें दिया हुआ है आपका, अ, closing trade receivable. Closing trade receivable जो दिया आपको वो दिया 4 लाख रुपीस। उसके बाद लिखा कैश सेल जो है आपका 25% किसका है, क्रेडिट सेल का। उसके बाद लिखा है excess of closing trade receivable over opening 2 lakh. तो वो लाइन क्या लिखेगी कि excess of closing over opening, मतलब जो क्लोजिंग है 103, क्लोजिंग जो Trade Receivable है वो ओपनिंग से 2 लाख रुपए ज़्यादा है। तो एक कॉमन सेंस है, तो क्लोजिंग अगर 2 लाख ज़्यादा है इसका मतलब ओपनिंग क्या होगा, क्लोजिंग से 2 लाख कम होगा। क्लोजिंग आपको दे रखा है 4 लाख, यानी ओपनिंग कितना हो जाएगा, 2 लाख हो जाएगा। ओपनिंग Trade Receivable आ गया आपका 2 लाख। यहाँ तक कोई परेशानी? उसके बाद दिया हुआ है आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, मतलब नेट सेल दिया 15 लाख रुपए, नेट सेल दे रखा आपको 15 लाख। देखो हमें जो निकालना है वो निकालना है Trade Receivable Turnover Ratio, और Trade Receivable Turnover Ratio का फॉर्मूला होता है net credit sale upon average Trade Receivable. ठीक है, तो देखो एवरेज Trade Receivable तो ये रहा, ओपनिंग का क्लोजिंग ये रहा है ना, तो एवरेज Trade Receivable तो निकल गया 2 लाख प्लस 4 लाख डिवाइड बाई 2, 3 लाख रुपए आ गए। इसमें तो कोई परेशानी नहीं है। दिक्कत है कि आपको क्रेडिट सेल नहीं दिया, पर देखो एक लाइन है, ये वाली लाइन आपकी कि कैश सेल 25% किसका है, क्रेडिट सेल का। तो मैंने लेट कर लिया, let credit sale be x, तो कैश सेल कितना हो जाएगा इसका 25% यानी एक्स बाई फोर। कोई परेशानी? तो एक्स का 25% एक्स बाई फोर हो गया। इन दोनों सेलों को अगर मैं जोड़ दूं तो टोटल सेल आएगा, cash sale plus credit sale equal to total sale होता है ना। तो मतलब ये लिख सकता हूँ मैं x plus x by four जो होगा वो 15 लाख के बराबर होगा, क्योंकि टोटल सेल तो आपको 15 लाख रुपए दिया हुआ है। यहाँ से सॉल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, तो five x upon four equal to 15 lakh, x की वैल्यू आ जाएगी 15 लाख इंटू चार डिवाइड बाई पाँच, तो एक्स आ गया 12 लाख रुपए। एक्स आपने किसको माना था, क्रेडिट सेल को, यही तो चाहिए आपको। तो क्रेडिट सेल आ गया 12 लाख और एवरेज Trade Receivable कितना है, 3 लाख।
आपका आंसर आ गया 4 टाइम्स, बस खत्म। ठीक है, कोई दिक्कत और कोई क्वेश्चन किसी का डाउट हो, कोई क्वेश्चन और डाउट जो आपने करा ना आया हो? नहीं। अगला रेशियो बताता हूँ, उसमें से मैं एक, एक क्वेश्चन कराऊंगा थोड़ा बढ़िया सा, 115 नंबर, उसमें थोड़ा ज़्यादा पॉइंट्स, बाकी तो चार जो ना 111 12 13 छोटे छोटे ऐसे डिस्कस कर लेंगे। तो देखो जैसे आपने Trade Receivable Turnover Ratio पढ़ा था वैसे ही Trade Payable है, फॉर्मूला भी उस तरीके से ही है, बस वहाँ पे सेल का कॉन्सेप्ट है, यहाँ परचेज का होगा। तो अगला रेशियो आपका है trade payable turnover ratio. Trade payable turnover ratio का फॉर्मूला होता है net credit purchase upon average trade payable. अब नेट क्रेडिट परचेज आप जानते हो कैसे निकलता है। अगर मुझे नेट क्रेडिट परचेज निकालना है तो मैं क्या करूंगा, टोटल परचेज में से कैश परचेज और परचेज रिटर्न, ये दो चीज़ें अगर मैं घटा दूं टोटल में से तो आपका नेट क्रेडिट परचेज आ जाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूं एवरेज Trade Payable की, तो इसको ज़रा ध्यान से देखना। एवरेज Trade Payable निकालने में चार पॉसिबिलिटीज आ सकती है। पहला, अगर आपको मान लो सिर्फ क्लोजिंग का क्रेडिटर दिया हुआ है और कुछ दिया नहीं है, ना ही निकालने की पॉसिबिलिटीज है, तो आप क्लोजिंग के क्रेडिटर को ही एवरेज Trade Payable मान लोगे। जैसे वहां पर डेटर, यहाँ क्रेडिटर हो गया। दूसरा ऑप्शन, आपको क्लोजिंग का क्रेडिटर भी दिया है और क्लोजिंग का ही बीपी भी दिया है, बिल्स पेबल। एक वर्ड में बोलूँ तो क्लोजिंग का आपको क्या दे रखा है, Trade Payable, ऐसा भी लिखा हो सकता है, तो इसी को मान लेंगे। मतलब सिंपल ये है कि अगर सिर्फ क्लोजिंग की इन्फॉर्मेशन दी है और ओपनिंग आप निकाल नहीं सकते तो उसी को आप एवरेज Trade Payable मान लोगे, फॉर्मूले में रख दोगे। लेकिन वही अगर आपको क्लोजिंग के साथ साथ ओपनिंग दिया है, फिर ओपनिंग निकल सकता है, तो, तो अगर ओपनिंग का भी क्रेडिटर दिया है और क्लोजिंग का भी क्रेडिटर दिया है तो दोनों को जोड़ेंगे, 2 से डिवाइड। और चौथा ऐसी, अगर ओपनिंग का क्रेडिटर और बीपी दे रखा है, क्लोजिंग का भी क्रेडिटर और बीपी दे रखा है, तो इन चारों को जोड़ेंगे 2 से डिवाइड। यानी अगर मैं एक बात बोलूं तो अगर सिर्फ क्लोजिंग इन्फॉर्मेशन है तो वही आपका एवरेज हो गया, लेकिन अगर क्लोजिंग के साथ साथ ओपनिंग भी दिया तो फिर आपको दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करके एवरेज निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो ये इसका फॉर्मूला है। इसके बाद आपको याद होगा हमने कि वहाँ पे एक ये भी पढ़ा था, अ, डेटर में एवरेज कलेक्शन पीरियड पढ़ा था ना वहाँ पे, तो उसमें था फॉर्मूला डेज मंथ या week upon trade receivable turnover ratio. तो यहाँ पे वैसे ही निकलेगा average payment period, average payment, payment लिखा होगा शायद पेबल लिखा होगा, period. जिसका फॉर्मूला यहाँ पे अगर डेज में निकालेंगे तो 365, मंथ में निकालेंगे तो 12, वीक में निकालेंगे तो 52 अपॉन Trade Payable turnover ratio. ठीक है, आंसर आप किसी भी निकाल सकते हो, स्पेशली क्वेश्चन में बोला है तो अलग बात है। तो ये दो छोटे छोटे फॉर्मूले किए और ये अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो लास्ट क्लास जो हमने Trade Receivable पढ़ा था उससे सिमिलर मिलता जुलता लग रहा होगा आपको ये, बस वहाँ पे परचेज की जगह क्रेडिट सेल था और पेबल की जगह रिसीवेबल था, बाकी देखो पूरा प्रोसेस वैसा ही है। ये अब एक साथ लिखी ना। अब देखो जैसे इसका पहला क्वेश्चन देखो बहुत सिंपल है, 111 नंबर है आपका। देखो क्रेडिटर का ओपनिंग क्लोजिंग दिया आपको 111, देखो क्रेडिटर का ओपनिंग 1.5 लाख, क्लोजिंग 4.5 लाख दे रखा है। बिल्स पेबल का भी ओपनिंग क्लोजिंग दिया है, तो बताइए चौथी वाली कंडीशन हो गई ये वाली। चारों को जोड़ेंगे, दो से डिवाइड करेंगे तो एवरेज ट्रेड मतलब एवरेज Trade Payable आ गया, एक चीज निकल गई। दूसरा क्या चाहिए, क्रेडिट सेल, तो ऊपर देखो वहीं देखो टोटल सॉरी क्रेडिट परचेज चाहिए, टोटल परचेज दिया है, परचेज रिटर्न दिया, कैश परचेज दिया, तो टोटल परचेज में से कैश परचेज और परचेज रिटर्न घटाएंगे तो नेट क्रेडिट परचेज आ जाएगा। दोनों चीजें निकल गई, ये निकल गया, ये निकल गया, फॉर्मूले पर रखना आंसर, कोई दिक्कत, ठीक है ना। अगला देखो, अगला भी देखो ऐसी है, देखो ओपनिंग क्रेडिटर दिया, ओपनिंग बीपी दिया, क्लोजिंग क्रेडिटर दिया, क्लोजिंग बीपी दिया, इन चारों को जोड़ोगे दो से डिवाइड, एवरेज आ गया, ये चीज निकल, ये रहा देखो एवरेज कलेक्शन पीरियड निकल गया, ओपनिंग का क्रेडिटर बीपी, क्लोजिंग का क्रेडिटर बीपी डिवाइड बाई 2, एक चीज निकल गई ये। दूसरा क्या चाहिए, क्रेडिट परचेज, तो ध्यान से देखो वहां परचेज दिया है, कैश परचेज दिया, परचेज रिटर्न दिया, तो देखो ये रहा परचेज, परचेज में से कैश परचेज और परचेज रिटर्न घटाओगे तो क्या आ जाएगा, क्रेडिट परचेज, दोनों आ गया, फॉर्म पे रख देना। अगले में देखो 113 में 3-4 केसेस है। पहला केस देखो क्या है, सिर्फ क्लोजिंग Trade Payable दिया, क्या ओपनिंग दिया वहां पे, नहीं दिया ना, तो क्लोजिंग है तो बताइए पहली कंडीशन, हम क्लोजिंग को ही एवरेज मान लेंगे। और आपको देखो पर देखो यार यहाँ देखना नेट परचेज लिखा वहां पे, नेट, नेट का मतलब होता है जहां पे रिटर्न ऑलरेडी माइनस है, तो वहां पे देखो आपको ना परचेज रिटर्न और कैश परचेज दोनों दिया है, तो आपको परचेज रिटर्न घटाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि नेट लिखने का मतलब है कि रिटर्न ऑलरेडी क्या है, माइनस। तो आप सिर्फ क्या घटाओगे इसमें से, कैश परचेज, तो 360 में से कैश परचेज घटाओगे तो क्रेडिट परचेज आ गया, अपॉन Trade Payable तो वही है। ऐसी ये चार कंडीशंस हैं। चौथी कंडीशन थोड़ा सा मैं आपको बताऊँ, देखो चौथी कंडीशन में ना क्लोजिंग Trade Payable 55,000 दिया है और ब्रैकेट में लिखा है 25,000 का सप्लाई टू मशीनरी। आपको याद होगा जब हमने बेसिक्स पढ़ते आ रहे हैं इलेवंथ क्लास से कि हम क्रेडिटर वर्ड यूज करते हैं गुड्स के लिए, मशीन के लिए हम क्रेडिटर नहीं वेंडर वर्ड यूज करते हैं। तो उस 55 में से 25,000 तो मशीन है, तो वो तो क्रेडिटर का पार्ट नहीं है, तो उस 55 में से 25 घटा दोगे तो 30,000 ही काउंट करोगे आप। तो छोटे छोटे क्वेश्चन अभी आप करना ही लोग। एक बड़ा क्वेश्चन है जो थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगाना है, 115 नंबर, वो मैं आपको करा देता हूँ। और इससे पहले जो भी रह गया है, पिछला भी अगर रह गया तो आप करना भी बैठ के आराम से। 115 देखो, इसमें थोड़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और ज़्यादा थोड़ा करना है। देखो क्या क्या दिया है, पहले लिख लेते हैं क्या क्या दिया है। लिखा है cash purchase 25% of total purchase. Cash purchase जो है वो क्या है, 25% किसका है? टोटल परचेज का। उसके बाद लिखा हुआ है revenue from operation. Revenue from operation का मतलब क्या होता है? सेल्स। तो आपको सेल्स कितना दे रखा है? 3 लाख रुपए का सेल्स दिया है। उसके बाद लिखा gross profit on revenue from operation, मतलब जीपी ऑन सेल दिया हुआ है 25%। उसके बाद आपको दिया है ओपनिंग इन्वेंट्री 75,000, क्लोजिंग इन्वेंट्री सी आई ए, ये क्लोजिंग इन्वेंट्री, क्लोजिंग इन्वेंट्री 1,50,000। और आखिरी में एक लाइन लिखी trade receiver turnover, trade payable turnover ratio कितना दिया है? 3 टाइम्स। और फिर एक लाइन है closing trade payable 75,000 more than opening trade payable. देखो क्लो-, लिखा है कि क्लोजिंग जो है ओपनिंग से 75,000 ज़्यादा है, तो मैंने लेट करा ओपनिंग Trade Payable एक्स, तो closing trade payable X plus 75,000 हो जाएगा। इसमें कोई परेशानी है यहाँ तक? ठीक है। आपको जो निकालना है वो ये निकालना, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन दी आपको, निकालना है क्लोजिंग और opening trade payable. Trade payable निकालने के लिए मतलब मुझे ये चाहिए, अगर मैं Trade Payable का फॉर्मूला लगाऊं, यहाँ लगाता हूँ, Trade Payable turnover ratio का फॉर्मूला होता है net credit purchase upon average trade payable. देखो अगर मैं फॉर्मूले की बात करूँ, देखो ये आपको दिया हुआ है, कितना दिया है? ये 3 दिया हुआ है, ये आपको दिया नहीं है। और ये एवरेज होता है opening plus closing, opening है एक्स, क्लोजिंग है एक्स प्लस 75,000 डिवाइड बाई 2। मतलब क्वेश्चन में सिर्फ एक ही चीज गायब है, नेट क्रेडिट परचेज, है ना। कहीं से अगर नेट क्रेडिट परचेज निकल जाए तो मैं पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर दूंगा। अब वो कैसे निकलेगा? तो देखो कहीं भी परचेज नहीं दिख रहा, कहीं परचेज आपको दूर दूर तक कहीं भी नहीं दिख रहा परचेज। तो जब आपको परचेज ना दिखे और सेल दिखे और जीपी दिखे तो दिमाग लगाना सेल जीपी से सीओजीएस निकल सकता है। और सीओजीएस का एक फॉर्मूला था opening stock plus purchase plus direct expense, तो वहां से आपका परचेज निकलेगा। देखो कैसे निकालते हैं। पहले देखो ये सेल और जीपी दिया है, सेल है 3 लाख का, जीपी सेल पे कितना है 25%। सेल दिया था आपको 3 लाख रुपए का और आपको दे रखा था जीपी ऑन सेल कितना बोला है 25%। तो क्या आप जीपी नहीं निकाल सकते? सेल का 25%, कोई परेशानी है इसमें तो बताओ। तो सेल आपका 3 लाख, उसका 25% जीपी है, तो 75,000 जीपी आ गया, कोई दिक्कत? फिर हम सीओजीएस निकाल सकते हैं। सीओजीएस फॉर्मूला हमने पढ़ा है, sales minus gross profit COGS आता है। तो सेल है 3 लाख और ये है 75,000, तो सी ओ, सीओजीएस आ गया 225। यहाँ तक कोई परेशानी?
अब सी ओ जी एस का एक फॉर्मूला हमने पढ़ा है, C O G S equal to opening stock मतलब opening inventory plus net purchase plus direct expense minus closing inventory, पढ़ा ना हमने फॉर्मूला। तो सी ओ जी एस है दो पच्चीस, ओपनिंग आपको दिया हुआ है, देखो यार ओपनिंग इन्वेंट्री है पिछहत्तर, क्लोजिंग है डेढ़ लाख, तो ओपनिंग हो गया पिछहत्तर मतलब सेवेंटी फाइव, परचेज तो आपको दिया नहीं है, परचेज निकालना ही है, डायरेक्ट एक्सपेंस जीरो, क्लोजिंग डेढ़ लाख, तो यहाँ से देखो आपका परचेज निकल गया, तो ये पचहत्तर, तीन लाख रुपए परचेज आ गया, परचेज आ गया। अब देखो हमें परचेज नहीं चाहिए, हमें चाहिए क्रेडिट परचेज। अभी तो परचेज निकला है, तो ऊपर एक लाइन थी कि कैश परचेज जो है आपका पच्चीस परसेंट है टोटल परचेज का। तो एक बात बताओ, खुद ही बताओ, अगर टोटल परचेज का पच्चीस परसेंट कैश परचेज है तो बाकी कितना बचा, सेवेंटी फाइव परसेंट, वो क्या होगा, क्रेडिट परचेज होगा ना। तो ये रहा आपका पूरा परचेज, तो क्रेडिट परचेज क्या हो जाएगा, इस तीन लाख का कितना परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट, दो लाख पच्चीस हजार। अब देखो ऐसे क्वेश्चन जो है यहाँ तो मैं, मैं कर, कर रखा है मैंने, इसलिए आप मैंने फटाफट कर दिया। आपको अगर सिर्फ फॉर्मूले याद होंगे तो आप ये क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो ये ध्यान रखना, एक ये रेशियो वाला चैप्टर ऐसा जहाँ कि आप सिर्फ सोचो कि मैं फॉर्मूले याद करके चले जाऊँ मेरे से क्वेश्चन हो जाएगा, तो बिल्कुल भी नहीं होगा। सीधे क्वेश्चन दिया होगा तो फॉर्मूले पे हो गया, लेकिन जहाँ पे चीज़ें निकालनी होगी वहाँ इसके लिए आपको प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है। अगर आपने क्वेश्चन करे तो आपके दिमाग में कि अच्छा हाँ ऐसे ऐसे निकलेगा, क्वेश्चन नहीं करा होगा तो सोचने में लग जाएगा कैसे कैसे क्या क्या निकालूँ, और फिर उतने में टाइम, इतना टाइम तो होता नहीं है कि सोचो फिर करो, सोचोगे तो फिर कुछ और छूटेगा। इसलिए इस चैप्टर में ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है। सिर्फ सोचो, कोई बच्चा अगर ये सोच रहा है कि मैं सिर्फ फॉर्मूले याद कर लूँगा, कराऊंगा क्वेश्चन पाँच नंबर का ही तो है, तो आपकी गलत फहमी है, पूरे पाँच नंबर गलत छोड़ के आओगे, गलत करके आओगे, या फिर होगा ही नहीं, क्योंकि इसमें सिर्फ फॉर्मूले याद होने से क्वेश्चन नहीं हो सकता। हाँ आप फॉर्मूले याद करोगे तो बस अपने जो प्रैक्टिकल में जो होता है वाइवा, वहाँ फॉर्मूले से फ़ायदा हो जाएगा, किसी फॉर्मूले याद है तो वहाँ बता दोगे, हाँ नंबर मिल जाएंगे। लेकिन एग्जाम में जब बैठोगे तो आपको फॉर्मूले के साथ साथ प्रैक्टिस भी होनी चाहिए, तभी आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सीधा क्वेश्चन आ गया आपका लक है तो बहुत अच्छी बात है, वरना तो ये देखो आपका ये निकल गया। अब बस फॉर्मूले पे रख दो, कितना आ गया, दो लाख पच्चीस हज़ार। अब इसे सॉल्व करना तो हमें आता ही, इसे सबसे ऊपर भेज देंगे तो तीन दो साढ़े चार लाख हो गया, और ये हो गया टू एक्स प्लस पिछहत्तर हज़ार। सॉल्व करेंगे तो सिक्स एक्स प्लस पिछहत्तर का डब इंटू तीन कितना होता है, सॉल्व कर लोगे ना, आगे निकाल लोगे एक्स, निकाल लोगे, इसे सॉल्व कर लेना तो एक्स हो जाएगा आपका opening invent opening trade payable, और उसमें पिछहत्तर हज़ार जोड़ दिया तो आपका आ जाएगा closing trade payable. Clear है पॉइंट? तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। देखो आज मैं ज़्यादा क्वेश्चन दिए नहीं, सिर्फ चार ही क्वेश्चन आज ऐड हुए हैं, पिछला भी अगर आपका रह गया तो वो भी और कर लेना, ठीक है। तो एक सौ ले एक सौ पंद्रह तक हो गए हमारे आखिरी, बाकी हम नेक्स्ट सेक्शन में आगे करेंगे। आप लोग जो ऑनलाइन बच्चे हो आप इन्हें नोट कर लो ज़रा। ये पहला पेज था, इसमें मैंने एक डाउट कराया था एक सौ तीन, फिर ये फार्मूला लिखवाया, सेकंड पेज, ये थर्ड पेज 115 नंबर क्वेश्चन क्या है और ये उसका फोर्थ पेज है, ठीक है। कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। PYQs की सीरीज डल गई, आप चैप्टर वाइज PYQs वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड करके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना चालू करो। बाकी जल्दी हम प्री बोर्ड के पेपर भी जल्दी लॉन्च करेंगे आपके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए बाय बाय।